नमस्कार स्वागते हमारे खास प्रोग्राम मंदिर दर्शन में और मैं हुआ आपके साथ श्वेता चुपाठी 36 गड़ की वो नदी जहां मृत ब्यक्ति को इसनान कराने से उसमें भी आ जाते हैं प्राड जी हां दोस्तों एक ऐसा कुंड जहां नहाने से हो जाती है सारी बिमार्या दूर साथ ही मुर्दे को नहलाने से उनमें भी प्राड आ जाते हैं कुंड में कई बार लोगों ने हनुमान जी को नहाते हुए देखा है। जी हाँ दोस्तों हम ऐसे कुंड के बारे में बतलाने जा रही हैं जिनमें दिब्र शक्ति का वास माना जाता है। राजगर जीले में सहारन पुछापी हेरा मार्क पर इस्थेथ छोटा सा गाउ है लीमा चोहान। उज्जैन से करीब 105 किलो मिटर दूर इस्थेथ गाउ के लोगों का दावा है कि यहां इस्थेथ खेरा प्रती हनुमान मंदिर के सामने बने कुंड में इसनान करने पर आसाध यह रोग भी ठीक हो रहे हैं कई बार तो ऐसे मरीज भी यहां से ठीक हो चुके हैं जिनको ठीक ना होने वाली भैंकर बिमारी थी और डॉक्टर ने भी उन्हें बस कुछ दिनों का महमान बता दिया था पर इस चमतकारी कुंड में इसनान करने में उनका वो भैंकर रोग भ भगवान के दर्बार में मत्था टे खुशी-खुशी वापस जाते हैं लोग बताते हैं कि यहां कैंसर और जटे चर्मरोगी भी ठीक हुए हैं मंदिर के पुजारी ने बताया कि यहां सालों से लोग इसनान करने आ रही हैं इस मंदिर के बारे में उन्होंने ये बताया कि एक गाउं की महिला चर्मरोगी से पीडित थी, कई जगा इलाज करवाने के बाद भी उन्हें कोई लाफ नहीं हो रहा था एक बार उन्हें खेडा प्रती हनुमान ने सपने में दर्शन दिये और कहा की मेरे दर्बार में आओ और सामने तलाब में बने कुंड में इसनान करो तुम्हारे सारे रोग ठीक हो जाएंगे फिर क्या था वो वहाँ आई और वहाँ इसनान करने के बाद ठीक हो गई इसे छालावार के एक ब्यक्ति को भी भगवान ने सपने में दर्शन दे कर यही बुलाया वह काफी बिमार था वे यहाँ आई और स्वस्थ हो गए उसके बाद जैसे ही ये खबर फैली लोगों ने यहाँ आना शुरू कर दिया मंदिर के पुजारी बताते हैं कि यहाँ लागतार पांच मंगलवार या शनिवार को इसनान करने से सुजालपुर में इस्थित गाउं में रहने वाली दो कैंसर पिलत महिला भी ठीक हुई है यहाँ दूसरे प्रदेशों से भी लोग आ रही है फिलाल हमारे इस खास प्रोग्राम मंदिर दर्शन में इतना ही अगली बार ऐसे ही किसी और जगह की रहस्यमई मंदिरों के बारे में मैं आपको बताऊंगी तक तक के लिए हमें इजाज़त दिजे नमस्कार खबरों में बनी रहने के लिए चैनल को सब्सकाइब करें और ये बैल आइकन जरूर दबाए